तो जैसे आप देख सकतो हो यह हमारे सामने जोन डियर 36 एन है जो कोला रिवर्सर में आता है तो आज हम इसके बारे में आपको डिटेल हम बताएंगे तो जिन किसान भाए को आया है मैं उनके पास नंबर जिनसे से लेकर आया हूं उनके घाओं में यह मस्दूरी के पास पड़ता है तो इनसे हम थोड़ा से इंफोर्मेशन लेंगे इसे जाए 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 दस आठ साथ दीन हुए बस टेक्टर को लिए मेरे सामने भी काता कि टेक्टर बस इसकी वीडियो में बना नहीं पाया है और या भी तीज़गेस से जमीन जो इक होती है उसके बीच की जुताइकर काया है जो इसको तो इस टेक्टर को इन्हों लेवाए हफते हुआ मुश्किल से तो इस टेक्टर के हम पूरी बात बताएंगे और डिजल खपाद के बारे में बताया किसान ने तो यह उन्हों ने चेतिसों स्पालियों के प सब्सक्राइब अलग से लिया तो सक्तिमान का रोटर बेटर है आपको में दिखा देता हूं यह भी इससे काम करका है ठीक है और इसके अंदर डूवल क्लिश मिल जाता है आपको अलग अलग तो दोनों सेट चला सकतो ठीक है और इस टेक्टर की जो आप जो चोड़ाई दे साफ से एड़िएस्ट कर सकतो और इसमें जो रिफ्रक्रिंग लाइड मिल जाती है जो रात में आपने काम के लिए होती है जो कुछ विया इंपलिमेंट जोड़तों तो आपको अलग से कुछ भी देखने की जोड़ती इसमें आया था है इसमें एपी आनिक हाई लो के साथ तो इसमें आप लगा सकते हो तो तो चागे चलेंगे चारी गेर में पीछे चलेंगे ठीक्टर के रिजिट्रल के साथ पिलए अनलोग मिलता है और इसके अनदर डूल के साथ साथ एक्टर इसमें 4x4, 4x2 यहां पर इस लीवर से हम कर सकते हैं और जो पिनी चड़री है इस पर करदा है यह इसका छाल एक साथ करने के लिए अनले में दया इस सेंस करके और झॉल ट्र्थ कर को तो चाल कर देता है ठीक है और इस आंदर यहां पर फिल्टर हर्वाल यहां पर लग जाता है तक तारक्तर मृशक के एपर तैया, इसमें और आपर 4x4 प् दूजरे साथ से मिसे थोड़ा कावर कर लेते हैं पहला आगे से देख लीजिए आगे इसको वही लुक मिलता है जो जो इंडर के अपने बड़े टेक्टर मिलता है उसी को थीम्स को पुरकरा करके और इस टेक्टर के अंदर जो डिजल टैंक की जो कैप वह गरीन कलर की कर दी पहले ब्लैक कलर की आती थी और इसमें पैर की एक्सिलेटर इधर मिल जाती है और इसमें हैंड की एक्सिलेटर की जो इंडर की थोड़े उल्टी साइड में चलती है अधर्स टेक्टर के हम ऐसे खेंज के पावर रेस बढ़ाएंगे इस टेक्टर के हम ऊपर की तरफ सब सच्छी बात क्या है इसे बंड टेक्टर को भी आम मोड सकते हो जब कि बहुत से टेक्टर में जो पार स्टेक्टर को चला है उसके बारे में उनकल जान कर लेंगे और इसमें देख सकते हो इसमें डीजल फिल्टर के साथ सथ इसे कवर भी क्या हो है ताकि इसमें कुछी लग के फोट रहे है क्योंकि यह ट्रांस्परेंट कंच का होता आप देख सकते हैं इसके अंदर से देख लेते हैं इसमें लीवर इसमें दबा करके नॉर्मली फुल जाता है इसका लीवर देख हे थिजह मदा अब देख सकता है यह त्योंकि कि जो रिट उल्हें अए त्यक्ति का लक्त बेसा नियोंकि नरינी की किए वह साधी हो तो इसका भास कि दो अलग से निए इसका गेरव श्रोने लिए प्लेट लगा जाक देख सकते हैं तुन स्ट कर्ण्याटर में डेकं प्लेट्र लागा देता है असे पिछरोड टॉटी किसी ब्लूड बिल्गल प है मतलब कोई कोम्प्रमाइज निवारा बकसता और देख सेकते हैं जो अपने टेक्टर की प्लेट लागा देता है तो इसे हम डाल देते हैं थोड़ा से अंकल जी थोड़ा सा आप जड़ा करीब माईए तो आपको स्वागत है हमारे चनल पर मुझे यह बताए दिये आप यह चला रहे हो आपने टेक्टर पूरो संतुस्ट तो डिजल खपत आपने जैसे मेर से बात कर दें कितना डिजल खपत आ रहा आप दूबारे दर्सकों को बता दो लगबाग एक यह ले रहा है एक लिटर एक लिटर एक लिटर शाड़ थीन सो गिराम तो कोई भी जाद िधार इसमें अपड़ेख सकते ही साइड़ शिफ्टिंग जाट्री बोक्स मिल जाते हैं जाते हैं चैस को दो यह यह थे ही मिल्ठाई। इस जिसको दबा गर आप हैंट फ्रेक लगा सकते हो मैं आपको लगा जयत ऑसे पर निवने में डगा दो है निख लगिए लग्रेस तो जो समय देख सकतो अभी एक ट्रैक्टर पुल तो आलिस गंटे इनोंने तीन दिन में तीन दिन में तीन गंटे चला दिया और नहीं बहुत किसान के पास गंटे पुरा एक पर महेने चलता है और इसमें रिटिट आर्गें 35 दिखा रखे फोड़ा देख सकतो अभी इतना 30 अभी देख सकतो है इतनी दिखा रहा बिल्कुल जीरो पड़ा एक्सेलेटर करते हैं त्रैक्टर को देख सकतो है और जैसी स्पीर्ट दे रहा है तब आर इसी चाप बिज़े स्टाटों को यह बंद हो जाएगा तो अब देख से पीचा आते तो तो त्रैक्टर अप देख यह मतलब इंजन ओएल फिल्टर वह इधर मिल जाता है जो की बड़ा स्वांदा लगता है ठीक है ना और प्लाटफोरम जो इसका मिलता काफियत तर सपाड मिलता है और देख सकते हो अएन आपको दिखाये भी एक बार फिर दिखायता हूं यह कितनी देर चलावा देक्टर दूसरी चाप भी मिल जाती है टंकी कि दोनों अलग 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 चाप भी दिखा रहा है कि इधर में चाप भी लग कही है खुलेगा ठीक है और आप गिरीन कर दें पहला भी लगता है इसको दबा करके इस पर भी रवाट दे रखी देख सकते हो ताकि किसान का गोब या गार देने चाहते हैं कि इनके साथ लगी रहा है और हमें सब बढ़े टैक्टर चले और अब देख सकते हो इधर पाइदान चोटे टैक्टर में भी जोंडर ने पायदान दिया चाहता तो इस चीज को हटा कर दे सकता था कि छोटे ही हुँ चाहिए कि लेगा लेकिन ये कुछ भ कि इस टैक्टर जाओ देखनायक हँ इनके पास 55 ऊसपार चला अब जो 55 सेओं डेंगे और 53 10 तो अब यह देख सकते हैं बहूंगाने कि यृज्च बिलकुल फूली रेक्ट क्यूं रम मिलता है रिए कि तूदिनी पड़े कुछ आसे हमें पूए स्च्छी के पड़े बिल्कुल नीचे की तरफ दे रखा बिल्कुल वो भी कितना हैवी तरह के बना के दे रखा कि आपको लग से कुछ भी लगाने की जरूत नहीं पड़ेगी और इसमें आप देख सकतो पीटे को पर भी कैप मील जाते है ताकि इसमें कुछ भी हिट नहों या कुछ चीज ना ल है तो यह उससे दो डिहां गंटए वाद इसको लेना पहुंच गए तो इसलिए मैं इसकी वीडियो बनाने में थवड़ा ऐसा मर्त रहा लेकिन मैं उनका फॉन्र महां से ले करके और उनका पता लेकर के मैं या आप की लिए वीडियो को लाइक कर दे और मेरे चनल पर पहल करके ऐसे किलर का रहा हुआ लिखा हुआ है और इसके बगल में आप देख सकते हो बैल आइकन आएक बनावा उसके वह दबा दबा देना ताकि या निवीडियों को नोटिफिक्शन सबसे पहले में से थैंक